Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बात करेंगे दोस्तों, आज चयन बोर्ड पर छात्र गए हुए थे, क्या इनकी बात हुई, क्या मुलाकात हुई, अभ्यर्थियों की क्या मांग थी, और इसी के साथ साथ बात करेंगे दोस्तों LT Grade के नए विज्ञापन के संबंध में लेटेस्ट अपडेट की। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। देख सकते हैं आज ये छात्र उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड प्रयागराज पहुंचे हुए थे। अभ्यर्थी थे ये वेटिंग लिस्ट वाले 2016 के और 2021 के। काफ़ी समय से ये छात्र संघर्ष कर रहे हैं, धरना कर रहे हैं, इन छात्रों को नियुक्ति नहीं मिल रही है। सिंगल बेंच हाईकोर्ट ने कहा कि अभ्यर्थियों को काउंसलिंग के जरिए नियुक्ति दिया जाए, लेकिन ऐसा हो नहीं पा रहा है, जिसकी वजह से छात्र ये परेशान हैं। इन छात्रों की मुलाकात आज सचिव साहब से हुई है। सचिव साहब ने आश्वासन दिया है कि 31 जनवरी तक 2016 tgt वाले छात्रों को नियुक्ति मिल जाएगी। उसके बाद फिर 21 के छात्रों को नियुक्ति दिया जाएगा। 16 वाला मामला क्लियर होते ही एक सप्ताह के भीतर 2021 वाले छात्रों को भी नियुक्ति मिल जाएगी। इस पर जब छात्रों ने पूछा कि जब आप नियुक्ति देने वाले हैं और काउंसलिंग के जरिए ही नियुक्ति होगी तो फिर आपने डबल बेंच में क्यों अपील किया है, जब सिंगल बेंच ने हमारे पक्ष में फैसला दे दिया, तो इस पर चयन बोर्ड का कहना यह था कि हमारा ये अधिकार है और हम डबल बेंच में अपील करेंगे। लेकिन छात्रों को यह आश्वासन भी दिया गया है कि जनवरी में आपका मामला क्लियर हो जाएगा। ये पत्र है जो छात्रों ने चयन बोर्ड में सौंपा है। देख सकते हैं tgt एवं pgt 2016 एवं 21 का अवशेष पैनल यानी प्रतीक्षा सूची के अभ्यर्थियों के विद्यालय आवंटन के संबंध में श्रीमान से निवेदन है कि आप पोर्टल खुलवाकर विद्यालय का प्रेफरेंस लीजिए और हमें कॉलेज आवंटन कराइए। तो आश्वासन तो मिला है और ये कहा गया है चयन बोर्ड के द्वारा कि वेबसाइट पर काम चल रहा है, जैसे ही सॉफ्टवेयर तैयार होता है उसके बाद फिर पोर्टल खोला जाएगा। कॉलेज प्रेफरेंस के लिए समय इसलिए लग रहा है ताकि सॉफ्टवेयर में कोई प्रॉब्लम ना आए, जब कॉलेज का प्रेफरेंस लिया जाए तो छात्रों को कोई परेशानी ना हो। तो ये आश्वासन आज मिला है चयन बोर्ड के द्वारा छात्रों को। देखते हैं आगे क्या होता है। बात करें यदि चयन बोर्ड के गठन की, सदस्यों की नियुक्ति की, तो इस संबंध में कोई भी जानकारी चयन बोर्ड द्वारा फिलहाल नहीं दी जा रही है और अध्यक्ष साहब की कोशिश पूरी है कि चयन बोर्ड का गठन हो जाए, सदस्यों की नियुक्ति हो जाए और 2022 की परीक्षा भी वो अपने कार्यकाल में करा लें। लेकिन सदस्यों की नियुक्ति का जो मामला है ये शासन स्तर से लंबित है और इस संबंध में अभी कोई भी जानकारी नहीं मिल पा रही है कि एग्जैक्टली सदस्य कब आएंगे। तो फरवरी में परीक्षा होने की संभावनाएं समाप्त हो चुकी हैं, exam में आपका डिले होने वाला है। बात करते हैं अगली अपडेट की जो LT Grade और जेएससी प्रवक्ता भर्ती से संबंधित है। तो LT Grade में जिन छात्रों को नियुक्ति नहीं मिल पाई थी और 2020 में जो प्रवक्ता की भर्ती आई थी, इन छात्रों को नियुक्ति मिल गई है। अब इंतजार है छात्रों को नई LT Grade भर्ती का। और देख सकते हैं ये प्रेस विज्ञप्ति जारी की है शीतला प्रसाद ओझा जी ने, अभी थोड़ी देर पहले उन्होंने शेयर किया है और इसमें क्या है हम लोग देख लेते हैं। इसमें इन्होंने अवगत कराया है कि फरवरी से मार्च तक LT Grade का नया विज्ञापन आने की पूरी पूरी संभावना है।
सूत्रों के मुताबिक एलटीजीआईसी समकक्षता का जो विवाद था वो समापन की ओर अग्रसर है। शासन स्तर पर फोनिक वार्ता के दौरान यह पता चला है कि बहुत ही जल्द शासन से पत्र शिक्षा निदेशालय प्रयागराज को प्रेषित कर दिया जाएगा। अपडेट ये है कि जो समकक्ष अर्हता वाला मामला था LT Grade का और जैसी प्रवक्ता का, ये जल्द हल होने वाला है और फरवरी से मार्च तक विज्ञापन निकलने के पूरे पूरे चांसेस हैं। पंद्रह जनवरी के आसपास यूपीपीएससी अपना exam कैलेंडर जारी करेगा और उसमें LT Grade का भी जिक्र हो सकता है। तो ये रहे दोस्तों आज की वीडियो में कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.